हेलो एवरीवन, मैं हूं Vikash Sir और आज इस वीडियो लेक्चर से अपने सब्जेक्ट का फर्स्ट यूनिट स्टार्ट करूंगा जिसका नाम है microwave ट्यूब। और आज इस वीडियो लेक्चर में सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं इंट्रोडक्शन ऑफ microwave. इस टॉपिक में बेसिकली हम लोग देखने वाले हैं कि microwave एक्चुअली होता क्या है, ठीक है। तो कोई भी जो वेव होता है ना, ठीक है, यहाँ पे तो microwave डिस्कस करने वाले हैं, या और भी कोई मान लो वेव होगा तो उसको दो टर्म में डिफाइन किया जाता है। उसको फ्रीक्वेंसी के टर्म में डिफाइन किया जाता है और साथ ही साथ वेवलेंथ के भी टर्म में डिफाइन किया जाता है, ठीक है। तो इसका जो नाम है microwave, microwave नाम पढ़ के या सुन के ये, ये ज़रूर लगता है कि microwave जो है एक तरह का वेव है। तो ये बात सही है कि microwave एक वेव है, लेकिन किस तरह का वेव है और इसका फ्रीक्वेंसी रेंज क्या है, इसका वेवलेंथ क्या होगा। अगर ये बात आप नहीं बताते हो, सिर्फ इलेक्ट्रो जो microwave है उसको आप ये बोल रहे हो कि microwave एक तरह का वेव है, तो आप उसको कम्प्लीटली डिफाइन नहीं कहिए। तो इसको अगर कंप्लीट डिफाइन करना है तो आपको बताना पड़ेगा कि ये किस तरह का वेव है, इसका फ्रीक्वेंसी वैल्यू क्या है और वेवलेंथ क्या है। तो चलिए हम लोग देखेंगे कि microwave क्या होता है। हम लोग इंट्रोडक्शन का पहला पॉइंट पढ़ेंगे, microwave are electromagnetic wave, ठीक है। Microwave क्या है, किस तरह का वेव है, तो microwave जो है एक तरह का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, whose frequency range from 1 gigahertz to 1000 gigahertz, ठीक है। तो इसको हम समझाते हैं। बट अभी जो हमने बोला कि कोई भी वेव होता है ना तो उसको फ्रीक्वेंसी के टर्म में और वेवलेंथ के टर्म में डिफाइन किया जाता है। तो यहाँ पे जो पहला पॉइंट है, इस पॉइंट के थ्रू मैंने microwave को फ्रीक्वेंसी के टर्म में डिफाइन किया है। फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, फर्स्ट जो पॉइंट है इसके थ्रू मैं microwave को फ्रीक्वेंसी के टर्म में डिफाइन कर रहा हूँ, ठीक है। अब एक बात और हमने बोला था कि कोई वेव होता है तो वो किस तरह का वेव होगा, ये भी बात आपको बताना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो microwave है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। Microwave क्या है भाई, तो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, आप इसको याद रखना। और दूसरा बात याद रखना होगा कि इसका फ्रीक्वेंसी रेंज क्या होगा, ठीक है, क्योंकि ये जो वेव है इसको फ्रीक्वेंसी से ही स्पेशली डिफाइन किया जाता है। तो कोई ऐसा वेव जिसका फ्रीक्वेंसी रेंज, या ऐसे बोल सकते हो कोई ऐसा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जिसका frequency range 1 gigahertz to 1000 gigahertz हो, उसको हम लोग microwave बोलते हैं, ठीक है। Microwave are electromagnetic wave whose frequency range from 1 gigahertz to 1000 gigahertz. और ये बात आप लोग याद रखना क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहला बात याद रखना होगा कि microwave एक तरह का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है और दूसरा इसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू याद रखना। ऐसे भी आप लोग वेव स्पेक्ट्रम पढ़े होगे बेसिक कम्युनिकेशन में, या बेसिक कम्युनिकेशन का बुक होगा तो वहाँ पे वेव स्पेक्ट्रम पढ़ो, ठीक है। पक्का से बहुत सारे वेव के बारे में डिफाइन, बहुत सारे वेव को डिफाइन किया गया होगा उसके फ्रीक्वेंसी रेंज से। जैसे आपसे पूछा जाता है कि मान लो low frequency, low frequency signal का रेंज क्या होता है, हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल का रेंज क्या होता है, वेरी हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल का रेंज क्या होता है, ठीक है, या फिर अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल का रेंज क्या होता है।
तो ये जितना भी हम फ्रीक्वेंसी का बात कर रहे हैं या सिग्नल का बात कर रहे हैं, उसको फ्रीक्वेंसी के टर्म में डिफाइन किया जाता है। और आप लोगों को पता होगा कि बहुत सारे कम्युनिकेशन डिवाइस जो होते हैं अलग अलग फ्रीक्वेंसी बैंड पे काम करते हैं, ठीक है। जैसे मोबाइल है तो अलग फ्रीक्वेंसी बैंड पे काम करता है, टीवी है तो वो अलग फ्रीक्वेंसी बैंड पे काम करता है, और भी कोई रडार है, microwave है, तो सबका फ्रीक्वेंसी बैंड अलग अलग होता है, ठीक है। तो सिग्नल्स को उसके फ्रीक्वेंसी बैंड पे या फ्रीक्वेंसी से डिफाइन किया जाता है, ये बात आप लोगों को पता होगा। वैसे ही microwave का एक फ्रीक्वेंसी रेंज होता है, या कह सकते हो कोई ऐसा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल जिसका फ्रीक्वेंसी वैल्यू वन गीगा से वन गीगा हर्ट्ज से लेके थाउजेंड गीगा हर्ट्ज का हो, उसको हम लोग microwave बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये जो बात हमने लिखा बस ऐसे ही लिख दिया कि वन गीगा हर्ट्ज इक्वल to कितना हर्ज होता है। तो वन गीगा हर्ट्ज इक्वल to होता है ten to power nine hertz. तो इसका बहुत कोई मतलब नहीं है, ये आप लोगों को शायद पता भी होगा। हम लोग सेकेंड पॉइंट पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। The range of frequency one gigahertz to thousand gigahertz is called microwave frequency. The range of frequency मतलब फ्रीक्वेंसी का रेंज, ठीक है। और रेंज क्या होता है? रेंज का मतलब होता है सीमा, ठीक है। और रेंज जब भी वर्ड यूज किया जाता है तो उसका एक लोअर लिमिट होता है, एक हायर लिमिट होता है। मतलब लोअर लिमिट से लेके हायर लिमिट के बीच में उसका वैल्यू क्या होता है, वेरी करता है। तो वैसे वैल्यू को हम लोग रेंज बोलते हैं। कोई चीज़ ऐसा भी होता है जिसका वैल्यू फिक्स होता है तो उसमें रेंज वर्ड यूज नहीं किया जाता है। लेकिन कोई वैल्यू है जिसका वैल्यू में वेरिएशन है, एक लोअर एंड से लेकर हायर एंड तक वैल्यू में वो क्या कर सकता है, वेरी कर सकता है। तो यहाँ पे थोड़ा समझोगे, the range of frequency one gigahertz to thousand gigahertz is called microwave frequency. मतलब कोई सिग्नल है जिसका फ्रीक्वेंसी वैल्यू वन गीगाहर्ट्ज से लेकर थाउजेंड गीगाहर्ट्ज का होगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, microwave फ्रीक्वेंसी बोलेंगे। या कोई फ्रीक्वेंसी है ऐसे भी बोल सकते हो, सिग्नल के भी टर्म में बोल सकते हो या फ्रीक्वेंसी के भी टर्म में बोल सकते हो। कोई फ्रीक्वेंसी है जिसका वैल्यू वन गीगाहर्ट्ज से लेके थाउजेंड गीगाहर्ट्ज का होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, microwave फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। और इस बात को याद रखना क्योंकि ये बहुत सारे जेई लेवल पे ये क्वेश्चन पूछा जाता है और पूछा जा चुका है। microwave फ्रीक्वेंसी का रेंज कितना होता है, ये बहुत बारी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो याद रखना होगा कि microwave फ्रीक्वेंसी का वैल्यू होता है वन गीगाहर्ट्ज से लेके थाउजेंड गीगाहर्ट्ज के बीच में, ठीक है, या वन गीगाहर्ट्ज से लेके थाउजेंड गीगाहर्ट्ज तक। अगला पॉइंट क्या है, the word microwave made up of two words micro and wave, ठीक है। इसका क्या मतलब है, the word microwave made up of two word micro and wave. कह रहा है क्या कि ये जो microwave वर्ड है, शब्द है, ये दो शब्दों से बना हुआ है। किस किस शब्द से बना हुआ? तो माइक्रो से बना हुआ है और वेव से बना हुआ है। इसको आप ऐसे समझिए, माइक्रो प्लस वेव, यानी कि ये दो अलग अलग शब्द हो गए, दो अलग अलग वर्ड हो गए और इनसे बना है microwave.
ठीक है, तो यहाँ पे इसके नाम पे हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं कि इसका नाम microwave क्यों है। वेव का मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से है, और ये जो माइक्रो है ना, ये समझने वाला बात है कि माइक्रो वर्ड क्यों यूज किया गया है। माइक्रो का मतलब होता है बहुत छोटा। माइक्रो वर्ड किसके लिए यूज किया जाता है? बहुत छोटा के लिए। कोई चीज होता है बहुत स्मॉल साइज का होता है तो उसके लिए हम लोग माइक्रो वर्ड यूज करते हैं। और यहाँ पे जो माइक्रो वर्ड यूज किया गया है, यहाँ पे टीनीनेस के लिए यूज किया गया है। टीनीनेस मतलब अत्यधिक छोटा, मतलब बहुत ही छोटा कोई चीज़ होता है उसके लिए हम लोग टीनीनेस यानी कि माइक्रो वर्ड यूज करते हैं। मतलब दोनों बात हो गया, माइक्रो का मतलब हो गया टीनीनेस और टीनीनेस का मतलब हो गया माइक्रो। और ये जो माइक्रो और टीनीनेस है किसके टर्म में यूज किया गया है? तो ये टर्म में यूज किया गया है वेवलेंथ के। किसके टर्म में? वेवलेंथ के। एक्चुअली क्या है, थोड़ा सा बात को समझोगे आगे, इस पॉइंट में यही बात लिखा हुआ भी है। हमारा जो microwave सिग्नल है इसका फ्रीक्वेंसी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, वन गीगाहर्ट्ज से थाउजेंड गीगाहर्ट्ज। ये कोई नॉर्मल फ्रीक्वेंसी का वैल्यू नहीं है, बहुत ही हाई फ्रीक्वेंसी का वैल्यू है। ठीक है, इस फ्रीक्वेंसी का वैल्यू इतना हाई है, आप लोग शायद पढ़े होंगे कि सैटेलाइट्स कम्युनिकेशन के लिए हम लोग गीगाहर्ट्ज वाला सिग्नल्स को यूज करते हैं। सिक्स गीगाहर्ट्ज से लेके या फोर गीगाहर्ट्ज से लेके ट्वेल्व गीगाहर्ट्ज तक का फ्रीक्वेंसी यूज करते हैं। यानी कि लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन में जो सिग्नल यूज किया जाता है उसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू गीगाहर्ट्ज में होता है। microwave हो गया, रडार कम्युनिकेशन हो गया, सैटेलाइट्स कम्युनिकेशन हो गया, तो इन सारे में गीगाहर्ट्ज के रेंज में फ्रीक्वेंसी का वैल्यू होता है। आया बात समझ में? तो ये जो फ्रीक्वेंसी का वैल्यू जब वेरी हाई हो जाता है तो वेवलेंथ जो होता है ना, वैसा सिग्नल जिसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू वेरी हाई होता है उसका वेवलेंथ बहुत छोटा होता है। ठीक है, आज हम ये भी बताने वाले हैं। अगला जो टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं इसका नाम है relation between frequency and wavelength. और ये रिलेशन आप लोग जानते होंगे, फ्रीक्वेंसी का वैल्यू होता है सी बाई लेमडा, फ्रीक्वेंसी और लेमडा एक दूसरे का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब फ्रीक्वेंसी का वैल्यू बहुत ज़्यादा होता है तो वेवलेंथ बहुत छोटा होता है। चलो इतना से अभी हम लोग काम चलाएंगे, फिर उस टॉपिक को वहाँ पे हम पढ़ाएंगे। अब आते हैं इस टॉपिक पे। The word microwave made up of two words micro and wave, where micro means tininess and it is used for wavelength. ठीक है, जहां पे माइक्रो का मतलब है टीनीनेस और इसको यूज किया गया है वेवलेंथ के लिए। एक्चुअली क्या है, जो microwave है, microwave सिग्नल होता है या जो microwave होता है, microwave तो एक वेव ही है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, तो इसका जो फ्रीक्वेंसी का वैल्यू है वेरी हाई है, और फ्रीक्वेंसी का वैल्यू वेरी हाई होगा तो ऑब्वियसली उसका वेवलेंथ क्या होगा, बहुत ही छोटा होगा, अत्यधिक छोटा होगा। इसीलिए जो माइक्रो वर्ड है ना, देखो एक तरह का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से सिर्फ वेव को लिया गया है और उसके आगे लगा दिया गया माइक्रो, और ये microwave जो बना है, माइक्रो शब्द यूज किया गया है उसके वेवलेंथ के कारण।
क्योंकि इसका वेवलेंथ जो होता है वेरी स्मॉल होता है। कोई ऐसा वेव जिसका वेवलेंथ क्या हो, वेरी स्मॉल हो, उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, microwave बोल सकते हैं। अभी इसके वेवलेंथ पे और भी डिस्कस करेंगे आगे के पॉइंट्स जैसे जैसे मिलते जाएंगे वैसे वैसे। अगला पॉइंट क्या है, actually the wavelength of microwave signal is very short. Actually the wavelength of microwave signal is very short, मतलब जो microwave सिग्नल होता है उसका वेवलेंथ वेरी शॉर्ट होता है, बहुत ही छोटा सा होता है। That is from few centimetre to fraction of M M. Few centimetre बोलने का मतलब क्या, कुछ सेंटीमीटर से लेके फ्रैक्शन ऑफ एम एम। एम एम बोलने का मतलब है मिलीमीटर, उसमें भी फ्रैक्शन में मिलीमीटर का भी कुछ पार्ट, फ्रैक्शन मतलब क्या होता है, कोई पार्ट, जैसे वन बाई टू करते हैं तो इसका मतलब है कि एक को दो से हम लोग डिवाइड करते हैं तो दो पार्ट में कोई एक चीज़ है दो पार्ट में बढ़ जाता है, तो उसको फ्रैक्शन ऑफ समथिंग बोलते हैं, ठीक है, फ्रैक्शन ऑफ वन बोलते हैं या कुछ भी बोलते हैं। तो वैसे ही फ्रैक्शन ऑफ मिलीमीटर मतलब मिलीमीटर को भी डिवाइड कर दिया जाए किसी चीज़ से तो उसका जो एक पार्ट होगा उसको फ्रैक्शन ऑफ मिलीमीटर बोलते हैं। तो इसका जो वेवलेंथ होता है वो कुछ सेंटीमीटर से लेके फ्रैक्शन ऑफ मिलीमीटर के बीच का होता है, ठीक है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, इसको और अच्छे से डिफाइन करेंगे। अगला जो पॉइंट है, in short a microwave is a signal that has a wavelength of one foot और लेस, ठीक है। इसका मतलब क्या है, कह रहा है कि अगर शॉर्ट में बात की जाए तो microwave क्या है भाई, तो a microwave is a signal that has a wavelength of one foot, मतलब microwave जो है एक तरह का सिग्नल है जिसका वेवलेंथ जो है एक फुट से कम होता है, एक फुट या एक फुट से कम होता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि microwave एक सिग्नल है जिसका वेवलेंथ एक फुट या एक फुट से कम होता है। और स्टार्टिंग में ही मैंने आप लोगों को बताया था कि कोई भी वेव होता है या कोई भी सिग्नल होता है तो उसको दो टर्म में डिफाइन किया जाता है, एक फ्रीक्वेंसी के टर्म में डिफाइन किया जाता है और दूसरा वेवलेंथ के टर्म में डिफाइन किया जाता है। ऐसे भी जहाँ पे फ्रीक्वेंसी इन्वॉल्व होगा वहाँ पे वेवलेंथ का भी बात किया ही जाता है, ठीक है। तो किसी सिग्नल को अगर फ्रीक्वेंसी के टर्म में डिफाइन कर रहे हो तो कहीं ना कहीं वेवलेंथ का बात जरूर किया जाता है। तो यहाँ पे हम लोग जो microwave को डिफाइन कर रहे हैं, देखोगे पहले वाले पॉइंट से हम लोग फ्रीक्वेंसी के टर्म में इसको डिफाइन किए थे और ये जो लास्ट वाला पॉइंट है इसी microwave को हम लोग वेवलेंथ से डिफाइन कर रहे हैं। क्लियर हो गया, ठीक है। अब देखो क्या बोल रहा है कि in short a microwave is a signal that has a wavelength of one foot और लेस। मतलब इसका हो गया कि microwave एक सिग्नल है जिसका वेवलेंथ एक फुट या एक फुट से कम होता है। That is lambda less than 30.5 centimetre. थोड़ा इसको याद भी रखना होगा, बहुत बारी पूछा जाता है। ऑलमोस्ट इक्वल टू 1 गीगाहर्ट्ज लिखा हुआ। इसका मतलब ये है कि 1 गीगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पे, 1 गीगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पे इसका वेवलेंथ जो होता है 30.5 सेंटीमीटर होता है, ठीक है। जैसे इसका फ्रीक्वेंसी का रेंज क्या हो गया, तो 1 गीगाहर्ट्ज टू 1000 गीगाहर्ट्ज पढ़ लिए।
ठीक है। और एक बात समझोगे, यहाँ से हम लोग रिलेशन क्या जानते हैं, जो वेवलेंथ होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी होता है, या इसको उल्टा करके भी बोल सकते हैं फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अब देखो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी कम होगा तो वेवलेंथ क्या होगा, ज़्यादा होगा, यानी कि वन गीगाहर्ट्ज पे इसका वेवलेंथ क्या होगा, कम होगा। देखो ये एरो हेड नीचे की तरफ है, इसका मतलब क्या है कि वन गीगाहर्ट्ज पे, सॉरी उल्टा बना दिया, वेवलेंथ ज़्यादा होगा, ऊपर की तरफ रखेंगे एरो हेड को, यानी कि वन गीगाहर्ट्ज पे वेवलेंथ इसका क्या होगा, ज़्यादा होगा, और थाउजेंड गीगाहर्ट्ज पे इसका वेवलेंथ का वैल्यू बहुत ही कम होगा। जब फ्रीक्वेंसी का वैल्यू बढ़ा तो वेवलेंथ घटा, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का वैल्यू कम था तो वेवलेंथ का वैल्यू ज़्यादा रहा। तो ये बता रहा है कि वन गीगाहर्ट्ज पे इसका वेवलेंथ का वैल्यू कितना होगा, ऑलमोस्ट थर्टी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होगा। और जैसे जैसे अब फ्रीक्वेंसी का वैल्यू बढ़ते जाएगा, क्योंकि इसका तो रेंज है वन गीगाहर्ट्ज से लेके कहाँ तक, थाउजेंड गीगाहर्ट्ज। अगर सपोज करो कि फ्रीक्वेंसी का वैल्यू वन गीगाहर्ट्ज से ऊपर बढ़ा, two gigahertz, three gigahertz, four gigahertz बढ़ते गया, तो वैसे वैसे वेवलेंथ का वैल्यू क्या होते जाएगा, घटते जाएगा। यानी कि मैक्सिमम इसका वेवलेंथ कितना है, इस बात का मतलब ये है कि microwave सिग्नल का जो मैक्सिमम वेवलेंथ का वैल्यू होता है वो ऑलमोस्ट 30.5 सेंटीमीटर होता है। और ये जो मेजरमेंट किया गया है उसके लिए कितना फ्रीक्वेंसी को यूज किया गया है, वन गीगाहर्ट्ज को। और वन गीगाहर्ट्ज के ऊपर जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा वेवलेंथ घटते जाएगा। क्लियर? ठीक है, बहुत ज़्यादा बताने का जरूरत नहीं है क्योंकि ये सारा, सारा चीज़ जो है ना बहुत ही बेसिक चीज़ है कम्युनिकेशन वगैरह के लिए। चलो आगे हम लोग अब नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है relationship between frequency and wavelength. यानी कि इस टॉपिक में बेसिकली हम लोग पढ़ने वाले हैं कि फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ के बीच में क्या रिलेशन होता है। ठीक है, चलो यहाँ पे हमने लिखा है the equation which shows the relationship between frequency and wavelength is, मतलब कोई इक्वेशन है जो कि रिलेशन शो कर रहा है फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ के बीच में, और वो कौन सा रिलेशन है, वो रिलेशन है F equal to C by lambda. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है और बहुत ही फेमस भी है। फेमस इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग शुरू से पढ़ते आए होंगे, इंजीनियरिंग के बचपन से पढ़ते आए होंगे, मतलब फर्स्ट ईयर से। ठीक है, तो इंजीनियरिंग का जो बचपन होता है वो फर्स्ट ईयर होता है। चलो ठीक है, ये सब हंसी मजाक वाली बातें हैं, अब हम लोग काम का बात करेंगे। ये जो फॉर्मूला होता है ये जरूर आप लोगों ने पढ़ा होगा, F equal to C by lambda, जहाँ पे F जो है फ्रीक्वेंसी होता है, C जो होता है स्पीड ऑफ लाइट होता है, और लेमडा जो होता है वेवलेंथ होता है। जो सिग्नल हम लोग जिस सिग्नल का फ्रीक्वेंसी का बात करेंगे उसी का वेवलेंथ ये होगा। तो F equal to हो गया C by lambda. ये सारी बातें यहाँ पे लिख दी हैं, F equal to frequency, C equal to speed of light, जिसका वैल्यू लिखा है three into ten to power eight metre per second, ये बात आपको याद रखना होगा। और ये जो लेमडा है ये वेवलेंथ है।
कभी कभार जेई लेवल के जेई लेवल का जो एग्जाम होता है गवर्नमेंट सेक्टर के लिए, वहाँ पे हम लोगों ने देखा है कि बहुत बड़ी वेवलेंथ का वैल्यू दे देता है, बोल देगा कि ये कोई साइनोसाइडल सिग्नल्स है या कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स है जिसका वेवलेंथ का वैल्यू इतना है, आप फ्रीक्वेंसी का वैल्यू फाइंड आउट कीजिए। तो उस केस में आप लोगों को ये सी का वैल्यू याद रखना होगा। अगर सी का वैल्यू याद है, लेमडा का वैल्यू दिया हुआ है, तो फ्रीक्वेंसी का वैल्यू फाइंड आउट कर लोगे। अब देखो ये रिलेशन हम लोग क्यों पढ़े, तो ये रिलेशन हम लोगों को ये पढ़, पढ़ ये रिलेशन इसलिए हम लोग पढ़े क्योंकि हम लोग को देखना था कि फ्रीक्वेंसी और लेमडा के बीच में क्या रिलेशन है, यानी कि वेवलेंथ के बीच में क्या रिलेशन है। तो ये दोनों एक दूसरे का क्या है भाई, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। देखो हमने लिखा है फ्रॉम the above equation, मतलब इस इक्वेशन से F inversely proportional to one by lambda, यानी कि इसका मतलब हुआ कि फ्रीक्वेंसी और लेमडा एक दूसरे का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर फ्रीक्वेंसी का वैल्यू हाई होगा तो लेमडा का वैल्यू क्या होगा, लो होगा। आ रहा है समझ में? या दूसरा केस हो सकता है कि फ्रीक्वेंसी का वैल्यू लो हो तो लेमडा का वैल्यू हाई हो, ऐसा भी हो सकता है। ठीक है, दोनों मतलब होता है। और अभी कुछ देर पहले ही पढ़े, जैसे मान लो वन गीगाहर्ट्ज पे अगर फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ का वैल्यू निकाला जाए, फ्रीक्वेंसी का वैल्यू वन गीगाहर्ट्ज लिया जाए तो वेवलेंथ निकालोगे तो ये थर्टी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के आसपास होगा। ठीक है, लेकिन अगर थाउजेंड पे निकालोगे, थाउजेंड गीगाहर्ट्ज पे, तो ये फ्रीक्वेंसी का वैल्यू बहुत ही कम आएगा, कुछ फ्रैक्शन ऑफ मिलीमीटर आएगा। मिलीमीटर मतलब बहुत ही कम होता है, ये जो मेरे उंगली के बीच का गैप है ना, इतना सोच सकते हो। और वेवलेंथ क्या होता है, ठीक है, आप लोगों को पता होगा वेवलेंथ क्या होता है भाई, तो चलो हम थोड़ा सा डिफाइन कर देते हैं। एक वेव का जो लेंथ होता है उसको वेवलेंथ बोलते हैं। सिंपल भाषा में अगर वेवलेंथ को डिफाइन करना होगा तो आप बोल सकते हो length of one wave, length of one cycle भी बोल सकते हो। जैसे ये कोई सिग्नल है, इसका एक साइकिल यहाँ से लेके यहाँ तक है, यानी कि ये स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, ये एंड पॉइंट हो गया, तो इसका जो पूरा लंबाई होगा इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, वेवलेंथ, यानी कि लेमडा से रिप्रेजेंट करेंगे। और वेवलेंथ का जो यूनिट होता है आप लोग जानते होंगे, इसको सेंटीमीटर या मीटर में मेजर किया जाता है, क्योंकि ये एक तरह का लंबाई है। किस चीज़ का लंबाई है, तो वेव का लंबाई है। एक साइकिल का, एक सिग्नल का लेंथ बोल सकते हो या एक वेव का बोल सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे जो वेवलेंथ है इसको हम लोग इस तरीके से डिफाइन करते हैं, मतलब एक वेव का। एक काम कीजिए, वीडियो को यहाँ पे पॉज करके इन सारी बातों को लिख लीजिए। लास्ट में जो हमने पॉइंट लिखा है उसको भी डिफाइन कर देते हैं। Therefore the higher the frequency the shorter the wavelength. इसका मतलब क्या है कि फ्रीक्वेंसी का वैल्यू हायर होगा तो वेवलेंथ क्या होगा, शॉर्टर होगा। मतलब फ्रीक्वेंसी यहाँ पे हाई है तो वेवलेंथ क्या होगा, शॉर्ट होगा। थोड़ा सा इसको हम ग्राफिकली यानी कि वेवफॉर्म से भी डिफाइन कर देते हैं। आप लोग पहले इसको लिख लीजिए, उसके बाद तो आइए अब हम लोग डिस्कस करेंगे ये जो रिलेशन है इसको थोड़ा सा वेवफॉर्म से भी समझते हैं, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का रिलेशन समझते हैं। फ्रीक्वेंसी का डेफिनेशन जानते हैं आप लोग, फ्रीक्वेंसी क्या होता है? तो आप फ्रीक्वेंसी को ऐसे भी बोल सकते हैं number of cycle per second. एक सेकेंड में कोई वेव जो नंबर ऑफ साइकिल बनाता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, ठीक है। अब फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ को दोनों को एक साथ रिलेट करके हम लोग पढ़ते हैं। मान लो ये कोई साइनोसाइडल सिग्नल है या कोई सिग्नल है जिसको साइनोसाइडल से रिप्रेजेंट कर रहे हैं ऐसे, ठीक है, ऐसा कुछ भी हो सकता है। अब देखो यहाँ पे एक साइकिल यहाँ से लेके यहाँ तक का जो टाइम है इसको एक सेकेंड मान लेते हैं, ठीक है। अगर टाइम की बात की जाए, ये टाइम एक्सिस हो गया, एक्स एक्सिस पे हम लोगों ने टाइम लिया और यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक को हम लोगों ने क्या माना, एक सेकेंड का टाइम लिया। और एक सेकेंड में ये साइकिल कितना कंप्लीट हुआ, एक साइकिल बना रहा है, यानी कि ये जो वेव है एक साइकिल कंप्लीट कर रहा है। अगर हम बोले कि इसका फ्रीक्वेंसी वैल्यू क्या होगा, तो फ्रीक्वेंसी को भी हमने क्या डिफाइन किया था, number of cycle in one second, यानी कि एक सेकेंड में ये कितना साइकिल बना है, एक साइकिल बना है। एक सेकेंड में एक साइकिल बनाया तो इसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू होगा वन हर्ज। ऐसे भी फ्रीक्वेंसी इक्वल टू क्या होता है, वन बाई टी होता है, जानते हो आप लोग। वन बाई टी का वैल्यू वन सेकेंड पुट करोगे, ठीक है, यहाँ पे टी सेकेंड में होगा तो वन बाई वन यानी कि वन हर्ज आ जाएगा। तो आप मैथमेटिकल कैलकुलेशन करते हो तभी ये आ जाएगा, या फिर number of cycle in one second भी करोगे तभी यही होगा। एक सेकेंड में एक साइकिल बनाया यानी कि फ्रीक्वेंसी का वैल्यू वन हर्ज आया। अब देखो इसका वेवलेंथ कितना होगा, तो मान लेते हैं कि इसका कुछ वेवलेंथ होगा, ये वेवलेंथ हो गया, इसको लेमडा वन मान लिए। एक दूसरा सिग्नल बनाते हैं, ठीक है, ये मान लो दूसरा सिग्नल है, इसका वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी को रिलेट करना है हम लोग को, ऐसा कोई सिग्नल है। थोड़ा सा ध्यान से देखोगे दोनों में डिफरेंस क्या है। अगर हम लोग बात करें एक सेकेंड का, यहाँ पे भी टाइम हम लोग वन सेकेंड ही लेंगे। कितना टाइम लिए, वन सेकेंड लिए। अब आप सबसे हम पूछ रहे हैं कि एक सेकेंड में यहाँ पे ये जो वेव है या जो सिग्नल है कितना साइकिल कंप्लीट किया, तो ऑब्वियसली आप बोलोगे कि सर दो साइकिल कंप्लीट किया, यहाँ से लेके यहाँ तक एक साइकिल, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक दो साइकिल, यानी कि उसी एक सेकंड में इसने दो साइकिल कंप्लीट किया, यानी कि एक सेकंड में इसने दो साइकिल बनाया। इसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू टू हर्ज लिख लेंगे, ठीक है। या फिर अगर फ्रीक्वेंसी का वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो वन बाई टी होता है, वन बाई यहाँ पे टी का वैल्यू आपको देखना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे टी का वैल्यू कितना लिया था आपने, वन सेकेंड लिया था, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक वेव का जो टाइम होगा पहले वाले के रेस्पेक्ट में आधा होगा, यानी कि वन बाई टू होगा, ठीक है। देखोगे यहाँ पे एक वेव का टाइम कितना है, एक सेकेंड है। यहाँ पे एक वेव का टाइम कितना होगा, तो पहले वाले का आधा है, आधा ही सेकेंड में ये एक वेव कंप्लीट कर लिया, ठीक है। तो एक वेव कंप्लीट कर लिया, इसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू निकालोगे तो वन बाई टू लिखोगे तो ये टू हर्ट्ज आ जाएगा। तो आप ऐसे भी बता सकते हो, या ऐसे भी सिंपली अगर डिफाइन करना है तो number of cycle in one second याद रखो। अब देखो अगर मैं आपसे पूछूं कि ये जो सिग्नल है जिसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू टू हर्ट्ज है, एक ये सिग्नल है जिसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू वन हर्ट्ज है, दूसरा जो सिग्नल है उसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू टू हर्ट्ज है। अगर मैं पूछूं कि इसका वेवलेंथ बताओ क्या होगा, ठीक है, तो आपके पास क्या जवाब होगा? एक वेव, अभी कुछ देर पहले बताया कि एक साइकिल का जो लेंथ होता है उसी को वेवलेंथ बोला जाता है। इसका वेवलेंथ अगर लेमडा वन है तो इसका वेवलेंथ कितना हो जाएगा, लेमडा वन बाई टू हो जाएगा, आधा ही तो आ रहा है, समझो ना ऐसे। इसका वेवलेंथ, एक साइकिल का वेवलेंथ क्या होगा, इसका आधा होगा। अगर ये मान लो टू सेंटीमीटर का होगा तो ये इसका वैल्यू कितना होगा, वन सेंटीमीटर होगा, एग्जाम्पल के रूप में बता रहे हैं, ठीक है। तो आधा हो गया। एक चीज़ क्या देखो हुआ यहाँ पे, फ्रीक्वेंसी का वैल्यू वन से टू हर्ट्ज हो गया, यानी कि फ्रीक्वेंसी का वैल्यू बढ़ा, तो वेवलेंथ का वैल्यू क्या था, पहले इसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू जो वन हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी वाला सिग्नल था उसका वेवलेंथ टू सेंटीमीटर था, अब जब फ्रीक्वेंसी का वैल्यू बढ़ के टू हर्ट्ज हो गया तो इसका वेवलेंथ आधा हो गया, ठीक है, यानी कि टू वन हर्ट्ज पे इसका वेवलेंथ वो टू सेंटीमीटर था और टू हर्ट्ज पे इसका वेवलेंथ वन सेंटीमीटर हो गया। फ्रीक्वेंसी का वैल्यू बढ़ा, वेवलेंथ का वैल्यू क्या हुआ, घटा। वैसे ही कोई तीसरा सिग्नल को भी कंपेरिजन कर सकते हो। सोचो कि एक ही साइकिल में ये चार साइकिल, सॉरी एक ही सेकंड में ये कितना साइकिल बना लिया, चार साइकिल या पांच साइकिल बना लिया। तो जितना ज़्यादा साइकिल बने बनाएगा फ्रीक्वेंसी का वैल्यू क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और वेवलेंथ क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो। और I think कि ये सारा बात आप लोगों को आता होगा, इतना ज़्यादा मुझे बताने का ज़रूरत भी नहीं होना चाहिए, बट थोड़ा सा हम लोग जो टॉपिक आगे चल के हम लोग को मिलने वाला है उसको ऐसे ही रिवीजन करते हुए चलेंगे, ठीक है, ताकि आगे हम लोग हमको पढ़ाने में दिक्कत नहीं हो और आपको पढ़ने में भी दिक्कत नहीं हो। तो आज का वीडियो लेक्चर यहीं पे रहने देते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा जो microwave वाला टर्म था उसको अच्छे से समझ लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। अगले वीडियो लेक्चर में अगले टॉपिक के साथ मिलते हैं। Thank you.